नमस्कार, आप देख रहे हैं NEWZ World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। बहुत स्वागत है आपका Good Morning India में। महाराष्ट्र में लगातार बढ़ते corona को लेकर मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे आज लॉकडाउन को लेकर बड़ा फैसला ले सकते हैं। मुख्यमंत्री ठाकरे आज डिप्टी सीएम अजीत पवार के साथ बैठक कर लॉकडाउन पर फैसला करेंगे। सीएम उद्धव ठाकरे और डिप्टी सीएम अजीत पवार के बीच ये बैठक 11 बजे होगी। इसके साथ ही जानकारी के मुताबिक उद्धव ठाकरे एक हफ्ते के लॉकडाउन के समर्थन में हैं। उन्होंने कोविड 19 मामलों के तेजी से बढ़ने की भयावह स्थिति को देखते हुए शनिवार को सख्त लॉकडाउन लगाने के संकेत दिए थे। बता दें कि प्रदेश सरकार ने पिछले हफ्ते कुछ पाबंदियों की घोषणा की थी, जिनमें सप्ताहांत पर लॉकडाउन, रात्रि कर्फ्यू और दिन में निषेधाज्ञा शामिल है। ये पाबंदियां 30 अप्रैल तक जारी रहेंगी। महाराष्ट्र के स्वास्थ्य मंत्री राजेश टोपे ने रविवार को कहा कि प्रदेश में लॉकडाउन लगने के संदर्भ में उचित फैसला 14 अप्रैल के बाद लिया जाएगा। मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे की अध्यक्षता में हुई टास्क फोर्स की डिजिटल बैठक में लॉकडाउन लगाने समेत विभिन्न मुद्दों पर चर्चा हुई है। टोपे ने कहा कि आज की बैठक में लॉकडाउन की अवधि और इससे होने वाली आर्थिक गिरावट से कैसे निपटना है, इस पर चर्चा हुई है। टास्क फोर्स का ये मानना है कि राज्य में corona वायरस के हालात ऐसे हैं कि लॉकडाउन की जरूरत है। एक और जहां महाराष्ट्र सरकार लॉकडाउन पर विचार कर रही है, तो वहीं लॉकडाउन को लेकर कोई फैसला ना ले पाने पर विपक्ष ने सवाल उठाने शुरू कर दिए हैं। महाराष्ट्र विपक्ष के नेता प्रवीण दरेकर ने कहा है कि चिंता यह है कि लगातार बढ़ते मामलों के बावजूद लोग मानने को तैयार नहीं है। दो दिन के वीकेंड लॉकडाउन के बावजूद रविवार को मुंबई के दादर में भारी भीड़ देखने के लिए मिली। हरिद्वार महाकुंभ में आज दूसरा शाही स्नान हो रहा है। इस शाही स्नान में तमाम अखाड़ों के साधु संत आस्था की डुबकी लगा रहे हैं। हजारों की संख्या में आम लोग भी डुबकी लगाने के लिए जुटे हुए हैं। नेपाल के अंतिम राजा ज्ञानेंद्र वीर सिंह भी हरिद्वार पहुंचे हैं। वो भी संतों के साथ शाही स्नान करेंगे। भीड़ होने की वजह से कई जगहों पर corona प्रोटोकॉल्स के नियम भी टूटते नजर आए। न सोशल डिस्टेंसिंग का पालन हो रहा है, न ही कोई मास्क लगाए हुए नजर आ रहा है। कुंभ मेला आईजी संजय गुंजियाल का कहना है कि शाही स्नान में सबसे पहले अखाड़ों की अनुमति दी गई। अखाड़ों ने शाही स्नान किया, उसके बाद सात बजे के बाद से आम लोगों को शाही स्नान करने की इजाजत दी गई है और तभी से ही भीड़ ज्यादा देखने के लिए मिल रही है। कुंभ मेला आईजी संजय गुंजियाल ने कहा कि हम लोगों से लगातार कोविड नियमों का पालन करने की अपील कर रहे हैं, लेकिन भारी भीड़ के कारण चालान जारी करना वैवाहिक रूप से संभव नहीं है। घाटों पर सोशल डिस्टेंसिंग का पालन सुनिश्चित कराना बहुत बड़ी मुश्किल बन गई है। अगर हम सोशल डिस्टेंसिंग का पालन कराएंगे तो भगदड़ जैसी स्थिति हो सकती है। शाही स्नान से एक दिन पहले उत्तराखंड में corona के डरावने आंकड़े सामने आए थे। पिछले 24 घंटे में 1333 संक्रमण के नए केस सामने आए, जबकि 8 लोगों की मौत हो गई। वहीं देहरादून में पाँच सौ बयासी, हरिद्वार में तीन सौ छियासी, नैनीताल में एक सौ बाईस कोरोना के नए मामले सामने आए। हर की पौड़ी पर रविवार को स्थलीय परीक्षण के दौरान नौ लोग कोरोना से संक्रमित पाए गए थे। स्वच्छता सर्वे जब से शुरू हुआ है तब से हर शहर हर सर्वे में नंबर वन आने की कोशिश में लगा हुआ है। इसको लेकर जिला प्रशासन की ओर से कई तरह की कोशिशें भी की जाती हैं। ऐसी एक कोशिश नोएडा अथॉरिटी ने भी की है। खुद को स्वच्छता सर्वे में नंबर वन लाने की कवायद करते हुए नोएडा अथॉरिटी ने मशहूर बॉलीवुड एक्ट्रेस शिल्पा शेट्टी का एक वीडियो जारी किया है। इस वीडियो में शिल्पा शेट्टी शहर के लोगों से साफ सफाई के प्रति जागरूक रहने और सिंगल यूज प्लास्टिक का इस्तेमाल नहीं करने की अपील कर रही है। वैसे तो ये वीडियो स्वच्छता सर्वेक्षण के लिए केंद्र सरकार ने जारी किया है, लेकिन नोएडा अथॉरिटी ने इस सर्वेक्षण वीडियो को नोएडा प्राधिकरण की तरफ से एक नई हिदायत देते हुए जारी किया है। इस वीडियो में शिल्पा शेट्टी घर की सफाई के लिए किन किन चीजों की जरूरत है, मसलन dustbin, waste segregation, SBM toilet, composting, recycling हिदायत देती नजर आ रही हैं। शिल्पा लोगों से अपील करती हैं कि सिंगल यूज प्लास्टिक का इस्तेमाल भी नहीं करना है। कुल मिलाकर वो इस वीडियो में लोगों से पर्यावरण और स्वच्छता की रक्षा करने के लिए अपील कर रही हैं। नोएडा अथॉरिटी की ओर से अपना और केंद्र सरकार का लोगो इस वीडियो के बैकग्राउंड में लगाकर प्रसारित किया जा रहा है। इससे पहले बॉलीवुड के प्लेबैक सिंगर कैलाश खेर ने नोएडा एंथम जारी किया था, जिसे लोगों ने खूब सराहा था। सुबह की खबरों में फिलहाल के लिए इतना ही। आप बने रहिए news world india के साथ।